देखिए गाइस, मैं बार-बार आपको ये बात बताता हूँ कि अगर स्टॉक मार्केट में किसी से आप सीखने का प्रयास कर रहे हैं या सीखना चाहते हैं तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखिए कि वो व्यक्ति मार्केट को प्रेडिक्ट कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, मतलब आगे मार्केट में क्या होने वाला है वो प्रेडिक्ट कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है। अब देखिए, कल मैंने एक आपको बात बताई थी कि 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर दोनों साइड विक्स और छोटी-छोटी बॉडी बनने लगे और मार्केट एक ही रेंज में फंसा रहे तो मार्केट एक डायरेक्शन में निकल सकता है। अब देखिए, ये आपको लग सकता है कि एक बार का सिनेरियो है, लेकिन मैं आपके लिए एक वीडियो स्ट्रेटेजी का वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देता हूं, चेक कर लीजिएगा। कुछ दिन पहले ही मैंने बता के डाला था। आप में से बहुत सारे लोग कहते हैं कि स्ट्रेटेजी बता दीजिए सर जिसको मैं यूज़ कर सकूं। अगर आप ओवरऑल देखेंगे तो मेरे चैनल पे बहुत सारी स्ट्रेटेजीज, बहुत सारी स्ट्रेटेजीज तो नहीं, लेकिन बहुत ही यूनिक और सटीक काम करने वाली एक्यूरेसी वाली स्ट्रेटेजीज मैंने डाल रखी हैं। अगर आप चेक करेंगे और वो सेटअप अगर मार्केट बनाता है और उसके अकॉर्डिंग आप ट्रेड लेते हैं तो बहुत अच्छे पैसे कमा सकते हैं। जो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल रहा हूं उसको मैं एक छोटे से तौर पे आपको सिखा भी देता हूं, समझा भी देता हूं कि उस स्ट्रेटेजी में मैंने बताया क्या था। उस स्ट्रेटेजी में आपका रिस्क बहुत छोटा रहता है। क्या होता है कि आप चेक करते हैं कि मार्केट क्या 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे ऐसी कैंडल्स बना रहा है जिनकी दोनों साइड विक्स हैं और छोटी बॉडी है, और ऐसी कैंडल्स 4 5 6 7 कई बन जाती हैं, जैसे पिछले दिन हमें देखने को मिला था। कल के एनालिसिस में जाके देखिए, मैंने ये बात बताई भी थी। और स्ट्रेटेजी में हमें ये करना होता है कि जब भी मार्केट एक छोटी सी रेंज में फंसे और ऐसी कैंडल्स बनाने लगे 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे, तो अगले दिन मार्केट एक बड़ा मोमेंटम देता है। मैंने उस स्ट्रेटेजी में आपको यह भी बता रखा है कि 0.80 मिनिमम टारगेट आप रख सकते हैं, 0.80% का मिनिमम टारगेट, और उसके ऊपर तो मार्केट भाग ही सकता है और ऊपर भी भाग सकता है। तो ऐसी सिचुएशन में हमें ट्रेड लेना कैसे सही है चाहिए, स्ट्रेटेजी में वो भी मैंने बताया था कि ओटीएम ऑप्शन, दूर के ओटीएम ऑप्शन पांच-पांच रुपए के बाई कर लीजिए। मैं नॉर्मली कभी किसी को अलाउ नहीं करता हूं, अगर मेरे साथ बैठ के कोई ट्रेड ले रहा है तो मैं कभी नहीं कहूंगा कि ओटीएम ऑप्शन बाई कीजिए। और आप सभी को मैं हमेशा से बताता आया हूं कि ओटीएम ऑप्शन बाई करके पैसा सिर्फ मार्केट को दिया जाता है, कमाया नहीं जाता है, अनटिल एंड अनलेस कोई स्पेसिफिक सिनेरियो बने। और एक specific scenario OTM option buy करके अच्छा पैसा कमाने का यही है कि मार्केट जब भी 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे एक रेंज में, छोटी सी पतली सी रेंज में फंस जाए और ऐसी कैंडल्स बनाना शुरू कर दे, तो हम ये मान सकते हैं कि मार्केट एक डायरेक्शन में फूट के निकलेगा, बहुत तेजी से निकलेगा। और ऐसी सिचुएशन में हम दूर के बिना डायरेक्शन को जाने हुए, बिना डायरेक्शन को जाने हुए, समझिए मार्केट एक डायरेक्शन में बड़ा मोमेंटम देगा, तो ओटीएम ऑप्शन पांच-पांच रुपए के पुट भी बाई कर लिए, कॉल भी बाई कर लिए। एक डायरेक्शन में, जिस भी डायरेक्शन में आपके ऑपोजिट मार्केट जाएगा उधर का स्टॉप लॉस आपको पांच रुपए का मिलेगा। लेकिन जब मार्केट बहुत तेजी से ऊपर भागेगा या आपका दूसरा ऑप्शन की वैल्यू पांच रुपए से बढ़ के तीस रुपए, चालीस रुपए, पैंतालीस रुपए, या आज के जैसे इतना बड़ा मोमेंटम अगर सेंसेक्स की एक्सपायरी में ट्रेड लिए होते तो बहुत बढ़िया पैसा मिल जाता।
तो देखिए नॉर्मली मैं जीरो हीरो टाइप के ट्रेड बताता नहीं हूं और मेरा मानना है कभी लेने भी नहीं चाहिए, लेकिन अगर मार्केट हमें पेश कर रहा है, गिफ्ट दे रहा है, तो उस गिफ्ट को पकड़ लेना चाहिए। अगर आपको पूरी स्ट्रेटेजी ढंग से समझनी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, पूरा वीडियो देख लीजिएगा, जिससे आपको अगर फिर से ये सिनेरियो बने तो आपको पता हो कि कैसे ट्रेड लेना है और कैसे पैसे बनाने हैं। मैं कहता हूं कि आपके पास तीन चार सेटअप अगर हैं और महीने में वो तीन चार सेटअप आपको चार पांच छह बार मिल जाते हैं तो आप उसमें बढ़िया पैसा बना सकते हैं। आप क्या करते हैं, आप ढूंढते रहते हैं नई नई स्ट्रेटजी, नया नया सिस्टम, आपके अंदर पेशेंस नहीं है, आप भटकते रहते हैं, आप डेली ट्रेड करना चाहते हैं। आप आप ये जो मैं बता रहा हूं ना ओटीएम ऑप्शन दोनों साइड का बाई करके बैठ जाइए और पैसा कमा लीजिए, ये आप डेली पुट करना शुरू कर देंगे, डेली एग्जीक्यूट करना शुरू कर देंगे, किसी ना किसी दिन तो मार्केट भाग जाएगा। नहीं, मार्केट डेली क्या करेगा, sideways होता रहेगा, आपको पैसा खाता रहेगा। एक दिन जिस दिन मार्केट में चांसेस प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा है उस दिन हम इसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो इन सब बातों का आपको ध्यान रखना होता है। और एक और बात समझिए, देखिए आपको लगेगा कि मैं अपनी तारीफ कर रहा हूं, नहीं, देखिए मैं आपको बताता हूं कि यहां पे मैंने इस कैंडल के बनने पे, यहां पे रेड कलर की ये कैंडल जब बनी थी, आप जाके एनालिसिस वाले वीडियो में चेक कीजिएगा, ये रेड कलर की बड़ी विक वाली जब कैंडल बनी थी तो मैंने ये बात आपको एनालिसिस में बोली थी कि मुझे नहीं लगता है कि अब मार्केट इस लेवल के ऊपर आके स्टॉप लॉस खाएगा। मार्केट ने मुझे गलत यहां पे साबित किया, मार्केट यहां ऊपर चढ़ा और ये स्टॉप लॉस भी खाया। समझिए बात को कि मैं अगर अभी आपको ये कहूं कि मैंने ये कभी बोला ही नहीं था तो ये बात गलत हो जाती है। मैंने ये बात बोला था कि मार्केट यहां मुझे नहीं लगता है कि अब एक बार, क्योंकि यहां पे ऐसा मोमेंटम दिखा के मार्केट स्टॉप लॉस खा चुका है, तो चांसेस बहुत कम है कि मार्केट इसके ऊपर फिर से आएगा और स्टॉप लॉस खाएगा। लेकिन मार्केट यहां पे कल, कल देखिए ओवरऑल जब भी आप प्राइस एक्शन की एनालिसिस कीजिए तो आपको हर दिन मार्केट के मोमेंटम को ध्यान में रखते हुए, मूवमेंट को ध्यान में रखते हुए आगे का आइडिया बनाना होता है। जब मार्केट ने ये रेड कलर की कैंडल बनाई थी तो I was very clear कि मार्केट ब्रेक डाउन करेगा और बहुत तेजी से गिरेगा। मैंने आपको लिए एनालिसिस वाले वीडियो में यह भी लिखा था कि दिस इज अ सिनेरियो कि ब्लड बाथ, मतलब बहुत ज्यादा बेरिश होने वाला है मार्केट। हालांकि जब कल मार्केट ने कल के दिन मार्केट ऐसा मोमेंटम दिखाया तो कल के एनालिसिस में भी जाके देखिएगा, मैंने बताया था रेड कलर की कैंडल तो बन गई Daily Timeframe पे, but I am not convinced with this red colour की कैंडल, क्योंकि ऊपर के साइड जाते हुए मार्केट क्या कर रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है और छोटी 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 कैंडल बना रहा है। मतलब मार्केट में यहां से सेलिंग होने के चांसेस बिल्कुल कम दिखते हैं। इसका मतलब है मार्केट अगर ब्रेकआउट किया तो बहुत तेजी से ऊपर जाएगा और पूरे दिन फिर से देख लीजिएगा, कल के एनालिसिस वाले वीडियो में मैंने ये शब्द बार-बार यूज किए हैं कि मार्केट पूरे दिन एक डायरेक्शन में भाग सकता है। कॉल बाई करके रख लीजिएगा, कॉल नहीं ऑप्शन बाई करके रख लीजिएगा, बायर का दिन कल बनता है। मैंने ये बात बार-बार बोली थी। तो यहां पे देखिए ओवरऑल परसों के दिन मेरी एनालिसिस कह रही थी कि मार्केट ऊपर नहीं चढ़ सकता है, लेकिन कल जब मार्केट ने ये सिचुएशन क्रिएट की तो मेरी अंडरस्टैंडिंग के अकॉर्डिंग ये हुआ कि मार्केट एक डायरेक्शन में जा सकता है और वो ऊपर भी हो सकता है। तो आपको समझना पड़ेगा, एनालिसिस आप अगले दिन की कीजिए, लेकिन अगले दिन अगर मार्केट आपको बहुत विपरीत तरीके का कोई मूवमेंट दिखाए तो आपको उसके अकॉर्डिंग अपनी एनालिसिस को चेंज करना पड़ता है और उसके अकॉर्डिंग ही ट्रेड लेना पड़ता है। आपको समझना है कि आप एक ट्रेडर हैं। अगर ट्रेडर मार्केट में एक बायस लेके आएगा कि मार्केट बेरिश ही है, बेरिश ही है, बेरिश ही है, मार्केट गिरेगा ही गिरेगा ही गिरेगा ही, तो आप मार्केट के प्राइस को रिस्पेक्ट नहीं दे रहे हैं। मार्केट जो आपको दिखा रहा है आप उसको रिस्पेक्ट नहीं दे रहे हैं। आप दिमाग में लेके आते हैं कि मार्केट इस डायरेक्शन में जाना चाहिए, तो हर अगर आप यहाँ पे यहाँ पे देखिए, अगर आपके दिमाग में ये होगा ना कि मार्केट बेरिश है और नीचे ही गिरेगा, तो आप हर रेड कलर की कैंडल पे सेल करने की कोशिश करेंगे। सेल, यहाँ सेल, यहाँ सेल, यहाँ सेल, यहाँ सेल, हर जगह आप सेल करने की कोशिश करेंगे और मार्केट क्या करेगा, आपका स्टॉप लॉस खाएगा, स्टॉप लॉस खाएगा, स्टॉप लॉस खाएगा, या फिर आप होल्ड करके बैठे रहेंगे, नहीं हो सकता है यहाँ से रिवर्स नहीं किया है तो आगे से रिवर्स कर जाए, यहाँ से रिवर्स नहीं किया तो और आगे से रिवर्स कर जाए। इस चक्कर में मार्केट पूरे दिन एक डायरेक्शन में जाके एंड करेगा और आपका बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। तो इस सिचुएशन से बचने के लिए इस बात को ध्यान रखिए कि मार्केट जो कर रहा है उसको रिस्पेक्ट दीजिए। आपको क्या लग रहा है उसको रिस्पेक्ट देंगे तो मार्केट में लॉस लेते रहेंगे। देखिए यहाँ पे बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग हुई थी हमारी कि मार्केट जिस भी तरफ ब्रेकआउट करेगा उस तरफ मार्केट बहुत अच्छा निकलेगा। और ऐसे सिचुएशन में जब ये सिचुएशन बनती है तो ऐसे सिचुएशन में कैसे ट्रेड लेना है वो मैंने कल नहीं बहुत दिन पहले ही ओटीएम बाइंग का, OTM Option Buying का एक सेटअप बता रखा है, ये सब नोट कर लिया कीजिए। जब आपके दिमाग में ये सब बातें बैठी रहेंगी ना तभी आप बाद में एग्जीक्यूट कर पाएंगे। अभी आज आप देखते हैं, परसों भूल जाते हैं, फिर आपको लॉस होता है। जब जो सेटअप बने उसका उपयोग भी करना सीखे। मैं तो हजारों वीडियो बना रहा हूं, उन हजारों वीडियो से आप क्या कुछ सीख रहे हैं अगले दिन का मत सोचिए, लॉन्ग टर्म का सोचिए। लॉन्ग टर्म का अगर आप सोचेंगे तो मैं बार बार कहता हूं कि एक कॉपी पेन लेके आइए, कॉपी पेन पे लिखिए कि भैया ये होगा तो मैं ये करूंगा, आज नहीं कल नहीं, मैं अभी Monday की एनालिसिस करने जा रहा हूं। आप Monday की एनालिसिस देख के Monday को ट्रेड ले लेंगे, दस रुपए कमा लेंगे, खुश हो जाएंगे। नहीं, जो Monday की एनालिसिस मैं कर रहा हूं उसमें मैंने तीन बातें आपको बता दी। ऐसा सेटअप बने तो ऊपर भाग सकता है, नीचे भाग सकता है, ओटीएम बाइंग का ऑप्शन का सेटअप बनता है। आपको जब भी एनालिसिस कीजिए तो दो दिन तीन दिन को ध्यान में रखते हुए हर एक दिन अपनी एनालिसिस को चेंज भी कीजिए अगर मार्केट में मूवमेंट आपके अकॉर्डिंग नहीं हो रहा है। इन सारी बातों को आपको ध्यान रखना होगा और ये सारी बातें अगले दिन ही इंपॉर्टेंट नहीं है। आपको अगर लॉन्ग टर्म में बड़ा ट्रेडर बनना है तो ये सारी बातें आपको नोट करके रखनी पड़ेंगी, सो that अगली बात, अगर आप मेरे वीडियोस नहीं देख रहे हैं, किसी और के वीडियोस नहीं देख रहे हैं, किसी का भी वीडियो नहीं देख रहे हैं, तो आप अपने दम पे अच्छे ट्रेड्स को एग्जीक्यूट कर पाए। ये तभी होगा जब आपको ये सारी बातें दिमाग में बैठी रहेंगी। तो ये सारी बातों को ध्यान रखने के लिए ऐसा नहीं है कि आप वीडियो देखेंगे और आपको याद रहेगी, नहीं याद रहेगी, नोट कीजिए, रिवाइज कीजिए। It's a preparation. आप एग्जाम देने जा रहे हो, एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है आपको, रिवीजन करना है, हर दिन रिवीजन करना है, तभी आप एग्जाम को अच्छे से लिख पाएंगे, तभी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, तभी आप प्रॉफिटेबल होंगे, मतलब पास होंगे अच्छे नंबरों से। तो यहाँ पे एग्जाम लेने कोई नहीं बैठा, एग्जाम आपको ही तैयार करना है, मार्केट आपके लिए एग्जाम है, आपको प्रिपरेशन खुद करनी है। प्रिपरेशन करवाने की मदद मैं कर सकता हूं, लेकिन प्रिपरेशन आपको करनी पड़ेगी, डिसिप्लिन के साथ आपको सीखना पड़ेगा, एग्जीक्यूशन मतलब एग्जाम सही टाइम पे आके देना पड़ेगा, उसके लिए आपको डिसिप्लिन लाना पड़ेगा और रिवीजन बार बार करना पड़ेगा। तो रिवीजन जरूर करते रहिए, रहा कीजिए। ये नहीं कि आज देखे कल भूल गए, हो गया, अरे दस रुपए का प्रॉफिट हो गया, मिल गया, नहीं, आपको उस दस रुपए के प्रॉफिट के प्रोसेस को बार बार जीवन भर रिपीट करना है। तो इन सब चीजों को ध्यान रखिए। अब देखिए आज मार्केट क्या हुआ है, एक डायरेक्शन में ऊपर भाग गया। मैं आपको Daily Timeframe पे कैंडल दिखा देता हूं। अब इस कैंडल के बेसिस पे देखिए बड़ा ही आसान एनालिसिस हो जाता है, बड़ा ही आसान एनालिसिस है। यहाँ पे आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं, जाके देख सकते हैं, अपनी एनालिसिस कीजिए, एक कॉपी पेन लीजिए और मैं कुछ पॉइंट्स बता दे रहा हूं, उसके बेसिस पे बताइएगा कि मार्केट क्या कर सकता है। अब ये बड़ी कैंडल के नीचे इस पोजीशन पे, इसके नीचे या इन सब एरियाज में अगर मार्केट कहीं भी ओपन होता है तो क्या कर सकता है, पहली चीज ये बताइएगा। अगर मार्केट कहीं भी ऊपर ओपन हो जाता है, इस कैंडल के बहुत ऊपर ओपन हो जाता है तो मार्केट क्या कर सकता है ये मुझे बताइएगा। अगर मार्केट कहीं भी यहां बीच में थोड़ा सा गैप, गैप डाउन खुलता है तो क्या कर सकता है ये बताइएगा। अगर मार्केट यहां पे खुल के ऊपर निकलने की कोशिश करता है तो हम क्या करेंगे, नीचे कहां निकलने की कोशिश करता है तो हम क्या करेंगे। ये दो तीन सिनेरियो हैं, इनके बारे में आप क्या सोचते हैं वो कहीं कॉपी पेन लेके नोट कर लीजिए। नोट करने के बाद आइए और ये एनालिसिस देखिए मैं जो करने जा रहा हूं। हो सकता है आपकी एनालिसिस अलग हो, अलग होना गलत नहीं होता, अलग होना मतलब आपने दिमाग लगाया, दिमाग लगाना बहुत अनिवार्य है स्टॉक मार्केट में अगर आपको ट्रेडिंग सीखनी है। अगर दिमाग नहीं लगाएंगे, मेरी बातें सुनेंगे और सुन के अरे सर कह रहे हैं ना सही है, अरे सर मैं गलत हो जाऊंगा, कोई और व्यक्ति को आप ढूंढ लेंगे, वो तीन दिन में चार, दो दिन सही बताता है, अरे ये सही बता रहे, मैं सही बताऊं ना बताऊं, इंपॉर्टेंट यहां यह है कि आप क्या सीख रहे हैं। अगर आप नहीं सीखेंगे, आप अपना दिमाग नहीं लगाएंगे तो कभी लॉन्ग टर्म में प्रॉफिटेबल नहीं हो पाएंगे। तो यहां पे हमें क्या देखने को मिलता है, पांच मिनट के टाइम फ्रेम पे आ जाते हैं। चलिए अब देखते हैं क्या हुआ निफ्टी में। निफ्टी बस ऊपर भागता गया, भागता गया, भागता गया। अब देखिए यहां पे एक सिनेरियो ये भी बनती है, ये समझिएगा थोड़ा सा, थोड़ा सा यहां पे समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्या है इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहां मार्केट, मैं जूम करके दिखाता हूं आपको कि मैं क्या बताना चाह रहा हूं, जूम करके बताता हूं। देखिए मार्केट यहां आया, ये रेड कलर की कैंडल बनाया, इस रेड कलर की कैंडल में हमें यह समझ में आता है कि मार्केट नीचे जाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन जब भी ऐसी कैंडल बनती है, मैंने आपको बार बार बताया कि मार्केट क्या करता है, ऊपर चढ़ता है, सो that यहां पे जिन लोगों का स्टॉप लॉस लगा है उन लोगों का स्टॉप लॉस खाए, और स्टॉप लॉस खाने के बाद फिर नीचे अपने ओरिजिनल डायरेक्शन में चला जाता है। तो मार्केट ने किया भी यही, यहां रेड कलर की कैंडल बनी, मार्केट नीचे जाने की कोशिश किया, सब लोगों ने एंट्री कर ली, अगले ही दिन मार्केट ऊपर आता है, यहां स्टॉप लॉस खाता है। वेरी गुड, सेम सिचुएशन जो एक्सपेक्टेड था वही मार्केट ने किया, ये स्टॉप लॉस खाता है, फिर मार्केट बहुत तेजी से नीचे जाता है, ओरिजिनल डायरेक्शन में मार्केट गिरने की कोशिश करता है। वेरी गुड, अब यहां पे लोगों का स्टॉप लॉस लग गया है, अब मार्केट फिर नीचे जाने की कोशिश कर रहा है। वेरी गुड, जो एक्सपेक्टेड था मार्केट वही कर रहा था। हालांकि यहां पे मार्केट ऊपर के एरिया में कंसोलिडेट करने लगा था, जिससे हमें यह लगा था कि मार्केट में कुछ कंफ्यूजन है और ऊपर आने की कोशिश कर सकता है अगर ब्रेकआउट हो गया मार्केट में। लेकिन बात यहां समझिए कि मार्केट ने एक अटेम्प्ट नीचे जाने का किया, अच्छी कैंडल बना के उसे फेल किया गया, स्टॉप लॉस खाया गया, यहां स्टॉप लॉस लिक्विडिटी ली गई, मतलब ऑर्डर्स यहां पे जो सस्ते दाम पे खरीदने थे जिन सेलर्स को, उन्होंने यहां पे सेलिंग की, सस्ते दाम में भी सेलिंग की, और एक अटेम्प्ट, एक अटेम्प्ट फेल हुआ, दूसरा अटेम्प्ट फेल हुआ, अब तीसरा अटेम्प्ट में मार्केट क्या कर रहा है, ऊपर चढ़ा है। अब बात को समझिए, मार्केट दो बार प्रॉपर अटेम्प्ट कर चुका है नीचे ले जाने का, दूसरी अटेम्प्ट को भी मार्केट ने इस बड़ी ग्रीन कलर की कैंडल बना के और उसके बाद इसको सस्टेन करके, ये नहीं कि बड़ी लंबी विक बन गई यहाँ पे, यहाँ विक नहीं बनी है, या पूरी कैंडल बनी है। इससे हमें यह समझ में आता है कि सेलर्स ने यहाँ ट्राई किया, सेलर्स ने यहाँ ट्राई किया, यहाँ सेलर्स ने ट्राई नहीं किया। क्यों नहीं ट्राई किया, बात को समझिए। यहाँ सेलर्स का ट्राई करना, यहाँ सेलर्स का ट्राई करना वीक सेलिंग थी, पहला अटेम्प्ट था। दूसरा सेलर्स का जब अटेम्प्ट आया वो स्ट्रॉन्ग सेलिंग थी, क्योंकि यहाँ पे अच्छे स्टॉप लॉसेस खा के आए। अब उसके बाद यहाँ जब मार्केट फिर ऊपर चढ़ा है, यहाँ सेलर्स ने अटेम्प्ट नहीं किया, इससे हमें यह समझ में आता है कि अब सेलिंग प्रेशर यहाँ पे नहीं, यहाँ पे सेलिंग प्रेशर खत्म होता हुआ दिखता है, जिससे हमें यह समझ में आता है कि शॉर्ट टर्म में, शॉर्ट टर्म में मार्केट इस लेवल को इंपॉर्टेंस देते हुए अब यहाँ पे टाइम स्पेंड करने की कोशिश कर जाएगा। यहाँ पे मार्केट टाइम स्पेंड करेगा, ऊपर जाएगा, नीचे जाएगा, थोड़ा यहाँ कंसोलिडेट करेगा, फंसेगा, रुकेगा। अभी अगला नीचे स्टेप गिरने के पहले, नीचे सीढ़ी उतरने के पहले अब मार्केट यहाँ फंसेगा, यहाँ मार्केट फंसने की कोशिश करेगा। और मैं मानता भी यही हूं कि जब पूरी दुनिया नीचे जा रहा है, नीचे जा रहा है, हो गया भैया, गिर गया भैया, मार्केट क्रैश क्रैश क्रैश, मैंने भी वीडियो बनाया है क्रैश के ऊपर, हालाँकि मैंने लॉन्ग टर्म में बताया है कि मार्केट कहीं ना कहीं एक डेढ़ साल में बहुत नीचे गिरेगा, लेकिन ओवरऑल शॉर्ट टर्म में जो जितना ज्यादा बवाल हो जाता है ना कि मार्केट नीचे नीचे नीचे, तो मार्केट फिर नीचे नहीं गिरता है, फिर मार्केट कहीं ना कहीं फंसता ही फंसता है। यहाँ फंसने की कोशिश करेगा। प्राइस एक्शन भी बड़ा क्लियर बन रहा है कि मार्केट दो बार नीचे जाके फेल हो चुका, नीचे जाने में अब ऊपर आके मार्केट कंसोलिडेट करने की कोशिश कर जाएगा, फंसने की कोशिश करेगा। पांच मिनट के टाइम फ्रेम पे देखते हैं कि क्या किया जा सकता है। अब देखिए इंपॉर्टेंट लेवल तो मार्क्ड है पहले से, good, very good, important level marked रहने दीजिए। अगर मार्केट कहीं भी नीचे खुलता है, देखिए बड़ा क्लियर, वही मैंने कहा बड़ी आसान सी एनालिसिस हो जाती है। मार्केट में इतनी अच्छी बाइंग हुई है, इसका मतलब है अगर मार्केट कहीं भी नीचे खुलेगा, इन लोगों को एट लीस्ट यहां तक का प्रॉफिट चाहिए, जिन लोगों ने यहां बाई किया, इंस्टीट्यूशंस ने यहां बाई किया है, तो अगर मार्केट कहीं भी नीचे खुलेगा तो वो ट्राई करेंगे एटलीस्ट यहां तक का प्रॉफिट दिखे। पहली पंद्रह मिनट की कैंडल का हाई ब्रेक हो, ऊपर की तरफ ट्रेड ले लीजिए, फुल क्वांटिटी में मार्केट ऊपर भागने की कोशिश करेगा। अगर मार्केट कहीं भी ऊपर खुल जाता है, इतना अच्छा प्रॉफिट हुआ है, बहुत ज्यादा बढ़िया मूवमेंट आया है, इतने के बाद मार्केट में अब उनको अगर गैप अप के साथ मार्केट ओपन होता है तो मतलब और बड़ा प्रॉफिट दिखेगा, और बड़ा प्रॉफिट शॉर्ट टर्म में दिखेगा, तो वो लोग कहेंगे भैया अब कर लो प्रॉफिट बुकिंग। इतना दो परसेंट का मूव, फिर ढाई पर दो एक परसेंट और ऊपर मार्केट खुल जाए, अचानक से इतना बड़ा प्रॉफिट दिखेगा तो ये लोग प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। मार्केट अगर कहीं ऊपर खुलता है, पहली पंद्रह मिनट की कैंडल का लो ब्रेक करता है, चुपचाप नीचे की तरफ ट्रेड ले लीजिएगा, मार्केट इतना नीचे भी गिर सकता है। अगर मार्केट नीचे खुलता है, ऊपर की तरफ ट्रेड ले लीजिएगा, पंद्रह मिनट की कैंडल का हाई ब्रेक हो, क्योंकि मार्केट बहुत बड़ा मोमेंटम दे सकता है। अगर मार्केट कहीं भी छोटा गैप डाउन खुल जाता है, छोटा गैप डाउन मतलब इसी रेंज में कहीं खुलता है, तो मान के चलिए इतनी बड़ी कैंडल है, इतनी बड़ी कैंडल खुल के आने के बाद मार्केट को आइदर फ्लैट खुलना चाहिए या ऊपर खुलना चाहिए। अगर मार्केट छोटा सा गैप डाउन खुलता है, इसका मतलब है कि ओवरनाइट सिचुएशन बहुत स्ट्रांग नहीं थी, इस मोमेंटम के अगेंस्ट थी, और जो बड़ा मोमेंटम आया उसके अगेंस्ट मार्केट अगर ओपन हो रहा है तो कहीं ना कहीं कंफ्यूजन है मतलब मार्केट में, मतलब ये मोमेंटम बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं था, सिर्फ किसी आपके सेंटिमेंट के कारण था। और ऐसे सिचुएशन में अगर मार्केट कहीं भी खुलता है तो फिर मार्केट कंफ्यूज रहने की कोशिश करता है। एक कारण तो ये भी होता है कंफ्यूजन का, क्योंकि मार्केट में पिछले दिन बड़ा मोमेंटम आ चुका होता है, तो बायर्स या सेलर्स जिस भी डायरेक्शन में मार्केट का बड़ा मोमेंटम आया उसके अगेंस्ट वाले लोग और वो लोग दोनों दोनों एंटिटी बायर या सेलर एग्जॉस्ट हो चुके होंगे। मतलब यहाँ बायर्स एग्जॉस्ट हो चुके होंगे, मार्केट फिर नीचे खुलेगा तो वो ट्राई करेंगे कि अगर मार्केट को ऊपर ले भी जाना है तो यहाँ पे किसी तरीके से होल्ड कराओ, रोको रोको मार्केट को। ये नहीं कि अगले दिन भी उसी तरीके से पुश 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 हो रहा है, नहीं, यहाँ पे एक दिन रोकने की कोशिश हो सकती है अगर मार्केट कहीं भी छोटा गैप डाउन खुलता है या फ्लैट खुलने की कोशिश करता है। तो आपको ध्यान क्या रखना है, कैसे ट्रेड लेना है, जैसे मैंने बताया अगर मार्केट बड़ा गैप डाउन खुलता है ऊपर की तरफ ट्रेड फुल क्वांटिटी में, अगर पंद्रह मिनट की कैंडल का हाई ब्रेक हो, अगर कहीं भी मार्केट ऊपर खुलता है तो एग्जॉस्ट हो जाएगा मार्केट, ये लोग बायर्स एग्जॉस्ट हो जाएंगे और प्रॉफिट बुकिंग आएंगी, मार्केट तुरंत नीचे गिरने की कोशिश करेगा। तो पहले पंद्रह मिनट की कैंडल का लो ब्रेक हो, नीचे की तरफ ट्रेड। मार्केट छोटा गैप डाउन खुलता है तो हमें देखना यह होगा कि मार्केट क्या कर रहा है, साइडवेज होने की कोशिश कर रहा है। अगर एक दो बार मार्केट इंपॉर्टेंट लेवल से रिजेक्शन ले रहा है या Stochastic RSI लगाने पे मार्केट में आप देख रहे हैं कि ऊपर जाने पे मार्केट नीचे आने की कोशिश कर रहा है, ऊपर गया Stochastic RSI 80 85 के लगभग गया और वहीं से मार्केट रिजेक्शन ले रहा है, मतलब मार्केट साइडवेज होने की कोशिश कर रहा है, तो Stochastic RSI में बीस के नीचे या अस्सी के ऊपर जब भी मार्केट जाए और रेड कलर की ऊपर जा रहा है तो रेड कलर की कैंडल, नीचे आ रहा है तो ब्लू कलर की कैंडल जैसी बने तो आप दूसरे डायरेक्शन में ट्रेड ले सकते हैं, क्योंकि मार्केट उस दिन साइडवेज होने की कोशिश कर सकता है। उसी के साथ साथ एक और सिचुएशन ये बनती है, अगर मार्केट फ्लैट खुलता है ऊपर की तरफ ब्रेकआउट करता है तो हम क्या करेंगे। देखिए ऊपर की तरफ अगर मार्केट थोड़ी देर कंसोलिडेट करके यहां ब्रेकआउट करता है तो हम हाफ क्वांटिटी में ऊपर की तरफ ट्रेड लेंगे। अगर फुल अगर मार्केट बिना कंसोलिडेट किए ऊपर निकलता है तो छोटी क्वांटिटी, अगर मतलब पांच क्वांटिटी में लेते हैं तो दो क्वांटिटी में लीजिए। अगर मार्केट बिना कंसोलिडेट किए ऊपर निकल रहा है, क्यों ऐसा? क्योंकि एक तो वीकेंड पड़ रहा है, बीच में मार्केट में मोमेंटम आ जाना चाहिए, कहीं ना कहीं गैप अप या गैप डाउन ही खुलना चाहिए। इसी रेंज में खुलने का मतलब है बहुत बहुत ज्यादा कंसोलिडेशन या बहुत ज्यादा कंफ्यूजन, और कंफ्यूजन में अगर मार्केट यहाँ ओपन होकर ऊपर निकलता भी है तो हो सकता है मार्केट थोड़ा ऊपर जाओ फिर रिजेक्शन लेके नीचे आ जाओ। और यहाँ पे आप देखें कि ऐसा एक दिन बन रहा है कि मार्केट इस रेंज के ऊपर नीचे ऊपर नीचे, इस लाइन के ऊपर नीचे, ये जो लेवल है उसके ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके साइडवेज हो रहा है। तो चांसेस ये है कि मार्केट अभी कहीं साइडवेज होने की कोशिश कर सकता है, क्योंकि बहुत बड़ा मोमेंटम आया है। अनटिल अनलेस मार्केट बहुत बड़ा गैप अप या बहुत बड़ा गैप डाउन ना ओपन हो जाए तब तक मार्केट साइडवेज होने की कोशिश कहीं ना कहीं कर जाएगा और हम Stochastic RSI लगा के अच्छा ट्रेड्स ले सकते हैं। सेंसेक्स में अगर आप देख लीजिए तो इंपॉर्टेंट लेवल जो हाई बना हुआ है वहां का मान लीजिए, और ऊपर के लगभग का लेवल, एक सेकेंड में देखता हूँ नीचे को, ठीक है twenty three thousand nine fifty, ठीक है, तो यहाँ पे मान लीजिए seventy nine thousand six hundred के लगभग इंपॉर्टेंट लेवल मार्क कर लीजिए। अभी मैंने ध्यान से तो नहीं देखा है, लेकिन अगर आप ट्रेड लेना तो seventy nine thousand six hundred का ऊपर की तरफ इंपॉर्टेंट लेवल है, नीचे की तरफ आपका ये रेंज बन जाती है, आप मान के चलिए 78,800 के लगभग इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है। इस रेंज में मार्केट कहीं भी ओपन होता है, फ्लैट होने की कोशिश होगा, ऊपर निकलता भी है तो हाफ क्वांटिटी में ही ट्रेड लीजिएगा, छोटा टारगेट लगाइएगा क्योंकि मार्केट थोड़ा ऊपर जाके Stochastic RSI जैसे 80 के ऊपर जाएगा वहां से रिजेक्शन लेने की कोशिश कर जाएगा और मार्केट साइडवेज होने की कोशिश कर जाएगा। अगर जैसे निफ्टी में बात हुई, अगर मार्केट कहीं भी नीचे खुल जाता है तो तुरंत ऊपर आने की कोशिश होगी क्योंकि ये लोग ट्राई करेंगे इतना प्रॉफिट एटलीस्ट दिखे। अगर मार्केट कहीं भी ऊपर ओपन होता है और पहली पंद्रह मिनट की कैंडल का लो ब्रेक होता है तो नीचे की तरफ हम ट्रेड ले सकते हैं क्योंकि फिर मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आ जाएगी और मार्केट नीचे जाने की कोशिश कर जाएगा। सो गाइज I hope कि कुछ सीखने को मिला हो। मैं ट्राई यही करता हूं कि आपको कुछ सिखाने की कोशिश करूं और बार-बार ये बात कहता हूं कि मार्केट में कुछ होने के बाद तो सभी लोगों को कोई ना कोई अब आपको एक्सप्लेनेशन मिल जाएगी। कल मार्केट गिरा तो अडानी के कारण गिरा, आज मार्केट चढ़ा तो अडानी में फिर से इन्वेस्टमेंट आ गई <laughs> इसलिए चढ़ गया। देखिए ये सब होता रहेगा, आप प्रेडिक्ट करना सीखिए। और कल ही हमने ये बात की थी, मुझे नहीं पता कि कहाँ अडानी में कौन से इन्वेस्टर ने क्या किया था। मैं न्यूज़ ज्यादा देखता ही नहीं हूं, मुझे मतलब ही नहीं है। मैं प्राइस एक्शन का ट्रेडर हूं, मैं ज्यादा इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके क्या करूंगा अपने आप को कंफ्यूज करके, मुझे ज्यादा मतलब ही नहीं है। मुझे मतलब बस इस बात से है कि प्राइस एक्शन क्या बता रहा है। प्राइस एक्शन ये दिखा रहा है कि मार्केट कंफ्यूज था, एक छोटी सी रेंज में मार्केट कंफ्यूज है, कहीं ना कहीं तो निकलेगा। अगर ऊपर निकलेगा तो ऊपर की तरफ ट्रेड, नीचे निकलेगा तो नीचे की तरफ ट्रेड। यही एनालिसिस हुई थी और यही एनालिसिस काम आती है। और जो मैंने बताया कि ओटीएम बाइंग का एक सेटअप भी मैंने इस पे पहले ही बता रखा है कि ऐसी सिचुएशन जब भी बने तो ओटीएम बाई करके बैठ सकते हैं, ओटीएम ऑप्शन बाई करके बैठ सकते हैं पांच पांच रुपए के। और देखिए बहुत बड़ा मोमेंटम आ जाता है, 0.80% का मिनिमम मोमेंटम आता है और इसमें बड़ा प्रॉफिट आपको मिल सकता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो गाइस इन सब चीज़ों से सीखने की कोशिश कीजिए और सीखने को मिले तो प्लीज़ शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। सीखेंगे, सब्सक्राइब करेंगे तो मैं ऐसे ही सिखाता रहूँगा, कोशिश करता रहूँगा कि आपको नई नई बातें या कुछ इंपॉर्टेंट बातें ट्रेडिंग से रिलेटेड सिखा सकूँ। डेली सुनेंगे, डेली आप अपने दिमाग में डालेंगे और नोट करके रखते जाएंगे, तभी लॉन्ग टर्म में प्रॉफिटेबल हो पाएंगे। एक दिन में प्राइस एक्शन नहीं आने वाला। प्राइस एक्शन की मैं क्लास ले लूं, पांच चीजें बताऊंगा, लेकिन प्राइस एक्शन इतना बड़ा है कि आपको धीरे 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 प्राइस को पढ़ना आएगा। तो एक दो दिन में, पांच दिन में आपको नहीं सीखने को मिलेगा। आपको सीखने को इन सब चीजों से, ये जो मैं बातें आपको बताता हूं ना, वो लोग उसके लिए पता नहीं कितना चार्ज करें और बहुत सारे लोग तो बता भी नहीं पाएंगे क्योंकि प्राइस एक्शन की अंडरस्टैंडिंग बहुत मुश्किल से आती है। मैं समझ सकता हूं, मैं बार बार कहता हूं कि मैं अपने ऊपर घमंड या गर्व नहीं कर रहा हूं, लेकिन मैं ये जानता हूं कि प्राइस एक्शन की अंडरस्टैंडिंग बहुत मेहनत करने से और लगातार एनालिसिस करने से ही आएगी आपको। तो उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। मेरी एनालिसिस देखिए, किसी और की एनालिसिस देखिए और देखिए कि प्राइस के मूवमेंट के बारे में क्या लॉजिक दिया जा रहा है। अगर लॉजिक से आप समझ में आपको आने लगेगा तो आप प्राइस एक्शन के ट्रेडर अच्छे बन पाएंगे। तो गाइस अगर सीखने को मिला हो तो कृपया करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं कल किसी और अच्छे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे मैं वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। Thank you.